क्या ये स्मार्टफोन कंपनी वाले आपके फूफा के लड़के हैं जो फेस्टिवल में आपको मोबाइल फोन सस्ते दे देते हैं? मेरे पास सवाल आया कि सागर भाई, ये जो festival sale होती है इसमें मोबाइल फोन सस्ते क्यों हो जाते हैं? ऐसा क्यों होता है? क्या ये आपके सगे वाले हैं जो आपको सस्ते में दे रहे हैं? या बाबा तुम मेरा सगा वाला है आई ना, क्यों होता है? तो इससे समझने से पहले हमको ये जानना होगा कि खरीदार कौन है। कौन है खरीदार? खरीदार हम लोग हैं। और भारत में खरीदारी इलेक्ट्रॉनिक्स की कैसे होती है? कैसे होती है? पता है कैसे होती है? <laughs> मैं बताता हूँ। खरीदार हम सभी लोग हैं और खरीदारी हमारे यहाँ भारत में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स धनतेरस, दिवाली, गणेश पूजा, नवरात्रि, दुर्गा पूजा, छठ पूजा, इस वक्त में होती है। हमारे यहाँ पर पैसा पानियों की तरह बहाया जाता है। कोई भी नया फ्रिज खरीदना हो, टीवी खरीदना कुछ, अरे धनतेरस आ रहा है, धनतेरस पे कुछ चीज खरीदनी होती है तो खरीद लेंगे। साल भर इंतजार करता आदमी, त्योहार आएंगे तो हम खरीदेंगे सामान। That means इन लोगों की खरीदारी फेस्टिवल पे बहुत ज्यादा होती है। आपको पता है जितने भी लोग मॉल्स में काम करते हैं, रिटेल शॉप में काम करते हैं, बड़े शोरूम में काम करते हैं, उनको साल में हर वक्त छुट्टी मिलती है। लेकिन एक वक्त है जब छुट्टी नहीं मिलती, वो है त्योहारों का सीजन, क्योंकि त्योहारों के सीजन में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स की सेल होती है। जब सबसे ज्यादा सेल होती है तो बेचने वाला इंसान उसमें कम मुनाफा भी चला लेता है। That means कि अगर आपके डेली की नॉर्मली दो की सेल हो रही है, दो फोन बिक रहे हैं, तो आप उसमें प्रति फोन जो आपका मुनाफा होता है पांच रुपए, वो आप लेंगे ही। लेकिन एक वक्त ऐसा है कि आपके दिन में दो हजार फोन बिक रहे हैं, तो आप एक रुपए प्रॉफिट से भी काम चला लेंगे प्रति फोन, क्योंकि आपके बहुत यूनिट बिक रही हैं। तो इस फंडे को आप समझिए। और फेस्टिवल में तो बहुत चीजें बिकती हैं, इसीलिए ये लोग थोड़े कम मुनाफे में भी उन प्रोडक्ट्स को बेच देते हैं विदाउट एनी लॉस। और ये जो फोन होते हैं, ये जो चाइनीज फोन होते हैं नॉर्मली, आपने देखा होगा कि जो चाइनीज फोन होते हैं नॉर्मली ये बल्क में बनते हैं। आपने मेरी वीडियो में भी देखा होगा, बहुत ज़्यादा बनते हैं, इसलिए ये सस्ते होते हैं क्योंकि ये बहुत क्वांटिटी में बनते हैं, राइट। इसीलिए ये लोग थोड़ा कम मुनाफे में भी कर लेते हैं। अब ये ऑनलाइन सेल हर बार ऐसा नहीं करती है। ऑनलाइन सेल में से बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं जो भाई थोड़ा झांसे में होते हैं। आपको पेपर में और जगह पर एडवर्टीजमेंट में दिखाया जाता है कि दस हजार रुपये ऑफ मिलेगा इस प्रोडक्ट पे या इतनी खरीदारी पे। ये नहीं बताया जाता कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के साथ ये भी लेने से और ये भी करने से तब मिलेगा। मैं एक बार एक मॉल में गया था, मैं उस मॉल का नाम नहीं लेना चाहता, बहुत बाजार मॉल है, बहुत अच्छा खासा बाजार है, मॉल है। वहां पर था कि पांच हजार रुपए की खरीदारी पे पांच हजार रुपए का फ्री कूपन फ्री, मतलब तो ये तो मार्केटिंग फ्री हो गई ना। भाई मेरा दिमाग खराब हो गया, मैंने ये जग, ये मग, डोर मैट, ये सब खरीद मारा भाई, पांच हजार कर दिया बिल मैंने। मैंने सोचा भाई फ्री शॉपिंग है आज तो एंजॉय है यार। जाके जब मैं बिलिंग कराने लगा तो उसने मुझे पांच हजार रुपए के कूपन दे दिए भाई, पेपर के। मैंने बोला ये क्या है? <laughs> वो बोलता है भाई साहब ये कूपन है और आप अब दो हजार की खरीदारी करोगे तो उसमें इसमें एक हजार ऑफ है, लेकिन आपको कपड़े की इतनी खरीदारी करनी पड़ेगी, पंद्रह हजार के कपड़े खरीदोगे तो इसमें दो हजार का कूपन है, ये, ये मिक्सी का कूपन है, ये उसका। मैं बोलूं मेरे घर में तो दो मिक्सी हैं, <laughs> मैं मिक्सी का क्या करूंगा, और कपड़े लेने का तो मेरा कोई प्लान नहीं है, वो भी ब्लेजर क्यों? <laughs> तो ये ऐसे लूटने के और ये कस्टमर्स को बुलाने के वो होते हैं। इनमें टर्म्स एंड कंडीशन होती है। जब ये ऑफर बताते हैं तो इसमें लिखा होता है टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, ओ हो नल एंड वॉइड। अलग अलग टर्म्स एंड कंडीशन हो सकती हैं, बस किसी तरह कस्टमर को बुलाना होता है बड़े बड़े ऑफर दिखाकर, डिस्काउंट दिखाकर, चाहे वो आपके मॉल हो, ऑफलाइन स्टोर्स हो या फिर आपके ऑनलाइन स्टोर्स हो। बहुत बहुत कैटेगरी में चीजें बिकती हैं। अब मैं आपको बता दूं, ये लोग अर्जेंसी क्रिएट करते हैं। आपको बोलते हैं कि ये festival sale चल रही है जो तीन दिन चलेगी, बस तीन दिन भाई साहब, तीन दिन में खत्म है, हरी अप। टीवी में न्यूज, हर जगह न्यूज, फिर वो निकल जाती है। फिर क्या आती है, न्यू ईयर सेल। पहले आती है देखो नवरात्रि सेल, उसके बाद आती है दिवाली बोनेंजा, उसके बाद आती है क्रिसमस, उसके बाद नए साल की, उसके बाद छब्बीस जनवरी की, मतलब सेलें आती ही रहती है। लेकिन हर सेल में ये अर्जेंसी क्रिएट करते हैं कि ये ऑफर अब आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने आपको बता दिया कि क्यों मोबाइल फोन के रेट कम होते हैं और ये ऑनलाइन, ये डिस्काउंट और ये सब, ये सब झांसा होता है। कोई भी व्यापारी लॉस लेकर आपको कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेचेगा, चाहे वो जेफ बेजोस का अमेजॉन हो या आपके लोकल किराने की दुकान। उसको प्रॉफिट चाहिए, कम नहीं तो ज्यादा प्रॉफिट चाहिए, और आपको इतने बड़े डिस्काउंट में कोई चीज मिल रही है तो उसकी कोई वजह है, और वो सारी वजह मैंने आपको बता दी। I hope आपको पता चल गया होगा। तो इसे बचे कैसे भाई? वही चीज खरीदो जिसकी जरूरत है। कोई चीज अगर सस्ते में मिल रही है, इसका यह मतलब नहीं कि आप उसे खरीद लो जबकि आपको उसकी जरूरत ही नहीं है। जब अगर आप ऐसी चीजें खरीदने लगोगे जिसकी आपको जरूरत नहीं है, तो एक दिन ऐसा आएगा कि आपके पास पैसे नहीं होंगे उन चीजों को खरीदने के लिए जिनकी आपको जरूरत है। इस चीज को ध्यान में रखें, वही खरीदें जिसकी जरूरत है। फोन सही चल रहा है, बढ़िया चल रहा है तो मत खरीदो, जरूरत है तो ही खरीदो, बिना जरूरत के कोई भी चीज मत खरीदो, पैसे बचाओ। आप मेरी बात समझ गए? स्मार्टफोन हर दिन दूसरा आता है, हर दिन दूसरा, हर दूसरे तीसरे दिन नया स्मार्टफोन आता है। हर साल डेढ़ लाख का एक नया आईफोन आता है। तो क्या हर साल डेढ़ लाख का आईफोन खरीद सकते हैं? खरीदना चाहिए?
पैसों के हिसाब से देखें तो भी नहीं, अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं या आप इंडिया में ही रहते हैं, पैसों की कदर करते हैं। और अगर आप टेक्निकल एस्पेक्ट से देखें तो भी नहीं, वो इतनी जल्दी आउटडेटेड नहीं होता आईफोन, राइट? तो अगर आपने डेढ़ लाख का आईफोन अभी खरीद लिया, अगले साल आईफोन दूसरा आ जाएगा, आपका पुराना हो जाएगा, बोले ये तो ओल्ड वर्जन है ना। ये समझिए इस चीज़ को आप। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं जो साइबर सिक्योरिटी के बारे में आपको नॉलेज दे देंगे, आपको सिखाएंगे। और नॉलेज का कोई कोई मोल नहीं होता, नॉलेज बहुत पावरफुल होती है, आपको वो ज़रूर चेक करनी चाहिए अगर आपको इंटरेस्ट है साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में। चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है, इसके लिए कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है। बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, वहाँ पर मैं क्वेश्चन आंसर वगैरह करते रहता हूँ, तो इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे चेकआउट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। और वो लिंक कहाँ मिलेंगे? सारे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। Thank you so much and good bye.